अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और नोटिफिकेशन बैल को प्रेस कर लिजे ठीक है आईए देखते हैं क्या है पाइबॉंड लोन पेर कांज्यूगेशन यह देखिए पाइबॉंड और लोन पेर के बीच में हम लोग कांज्यूगेशन देखने वाले हैं जै आफ दीस पर्टिकुलर इस्ट्रक्चर ठीक है तो हमें यह देखना है कि पाइबॉंड लोन पेर कांज्यूगेशन कैसे होता है तो इसमें लोन पेर जो होता है वो सिंगल बाउंड के तरफ मूफ करता है अगर मोटा मोटी हम लोग बोले तो पाइबॉंड जो यह लोन पे लोन पेर मूफ करेगा सिंगल बाउंड के तरफ और पाई बाउंड जो होता है उसमें से एक बाउंड मूफ करेगा कार्बन एटम के उपर जिसकी वजह से कार्बन एटम के उपर आजाएगा यहां पर निगेटिव चार्ज और लोन पेर यहां पर मूफ करेगा तो यहां पर आजाएगा double bond ठीक है next structure आपके देखिए कैसे बने हुई है यहां पर आगया double bond तो यहां पर आगया negative charge तो इसके उपर आगया negative charge अब देखिए यहां से loan pair move किया तो यहां पर आजाएगा positive charge क्यों क्यों क्योंकि loan pair का मतलब दो electron यहां से निकल निकाले जा रहे है निकल रहे है ठीक है तो यहां पर आगया positive charge बचे दो loan pair और यहां पर आगया negative charge तो यह तो होगया आपका pi bond loan pair conjugation कैसे हम लोग denote करते है ठीक है आगये इसे के उपर एक question देख लेते हैं ताकि हमारे जो concept है वो clear हो जाए ठीक है तो यह आपके सामने structure बनी हुए question में यह दिया हुआ है और हमें बताना है कि how many regionating structures are possible और अगर हमें regionates hybrid भी बनाना हो तो हम लोग कैसे बनाएंगे ठीक है दोस्तों तो आईए देखते है यह structure है oxygen के उपर यहां पर loan pair है अब इसमें से एक loan pair move करेगा single bond की तरफ और यह double bond move करेगा इस carbon open के उपर अब आप लोग के एक बात और मैं clear कर दूं यह pi bond move करके इसके उपर क्यों नहीं रख क्यों कि अगर इसके उपर आएगा तो इसकी valency इसके उपर electron जाओंगे वह जादा हो जाएंगे ठीक है मतलब जितना इसकी छमता नहीं है carbon की जितने vacant orbital नहीं है जितने capacity नहीं है उससे जादा electron इसके उपर आ जाएंगे त ठीक है बिल्कुल भी possible नहीं है तो इसलिए यह pi bond move करता है इस carbon के उपर ठीक है ताकि conjugation बना रहे है यहाँ पर यहाँ पर loan pair या फिर minus charge या फिर post charge ठीक है तो यह देखे यह move किया इसके उपर यह double bond बन गया इस यह move किया इसके उपर यह तो negative charge आ गया ठीक है negative charge double bond अब यहा इस single bond के ऊपर यह double bond हो जाए गए ye moww करेगा इसके उपर यहाँ पर पर मूफ करा नहीं सकते, क्योंकि ये पुरानी बन जाएगी, ठीक है, जो ये बनी हुई है, एक ये वाली, और अगर हमें, इसका इस्ट्रक्चर बनाना हो, जो घ्रिड हो, रेजोनेंस हाइबृट जिसे वह लोग कहते हैं, तो यह इसका simply ऐसे ही बन जाएगा ठीक है बन के और सब के ओपर partial double और partial negative charge सिर्फ oxygen atom को छोड़ के oxygen पर क्या जाएगा partial positive charge ठीक है तो यह था आपका pipe on loan pair conjugation अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए चैनल को subscribe जरूर करिए notification bell को press कर लिजिए मिलते हैं next वीडियो में ठीक है दोस्तों धन्यवाद